हे एवरीवन, मैं हूं प्रति और आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल Trance Tarot369 में। सो गाइज, आज हम जो देखने वाले हैं वो है आपके पार्टनर की करंट फीलिंग, कि आपके जो पार्टनर हैं करंटली वो कैसा फील कर रहे हैं और आपके बारे में क्या महसूस कर रहे हैं। सो गाइज, ये एक Collective और Timeless reading होने वाली है for all signs and all elements. तो जितने मैसेजेस आपसे रेजोनेट करते हैं बस उतने ही रखने हैं और जो मैसेजेस आपसे रेजोनेट नहीं करते हैं वो किसी और के लिए हैं। तो फोर्सफुली अपने ऊपर कोई भी मैसेजेस, अ, आप इम्पोज ना करें, ठीक है। चलिए करते हैं कार्ड्स की shuffling. Universe, my guide, my god, my angels, please divinely guide करें मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर की current feelings क्या हैं और वो उनके लिए कैसा फील कर रहे हैं। यूनिवर्स प्लीज़ डिवाइनली गाइड करें, स्पिरिट प्लीज़ डिवाइनली गाइड करें। ओके, हमारे पास यहाँ दो कार्ड्स आ गए हैं। Okay, the devil in reverse, ten of pentacles in reverse. Okay, alright, universe और कुछ कार्ड्स दे दीजिए प्लीज़। स्पिरिट डिवाइनली गाइड करें प्लीज़, और कुछ कार्ड दे दीजिए यूनिवर्स। ओके, ऑलराइट, चलिए गाइस कार्ड्स को कर लेते हैं sort. Okay, so we have page of pentacles, we have six of swords, page of wands, ace of pentacles in reverse, two of swords, we have the chariot in reverse, queen of wands in reverse and the fool. Okay, all right, bottom of the deck we have strength in reverse. So guys, uh, यहाँ पर ओके, हम्म, ऑलराइट, ओके जी, सो यहाँ पर हमारे पास कैप्रिकॉन, कैंसर, लियो स्ट्रॉन्ग है गाइस, और, um, Aries, Leo, Sag, um, Gemini, Libra, Aquarius and, uh, Taurus, Virgo and Capricorn again. Okay, so guys अब हम यहाँ पर रीडिंग को करते हैं शुरू। Um, सो, आपके पार्टनर करंटली कैसा फील कर रहे हैं? ओके गाइज, आपके पार्टनर की लाइफ में वैसे बहुत कुछ अच्छा नहीं चल रहा है, लेकिन यहाँ पर हमारे पास जो फर्स्ट कार्ड आया है वो एक गुड न्यूज़ के साथ में है। और वो गुड न्यूज़ ये है कि आपके जो पार्टनर हैं, अगर वो कोई बुरे एडिक्शन में थे, किसी कोई इस तरह का एडिक्शन जो डिस्ट्रक्टिव था, कंस्ट्रक्टिव नहीं था, तो अब आपके जो पार्टनर हैं वो उस तरह के एडिक्शन से निकल कर बाहर आ रहे हैं। आ, अगर आपके यहाँ पर देखिए गाइज, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो किसी मैरिड पर्सन से डील कर रहे हैं, तो गाइज अगर आपके पार्टनर मैरिड हैं तो उनकी मैरिड लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा है और आ, आ, उनकी जो मैरिड लाइफ है वो पूरी तरह डिस्टर्ब्ड है। यहाँ पर गाइज बहुत सारे लोगों के लिए मुझे ये भी फील आता है कि आपके जो पार्टनर हैं वो फाइनेंशियल क्रंचेस से गुजर रहे हैं और रिसेंटली में उनको बहुत कुछ लॉस हुआ है फाइनेंशियली या फिर होने वाला है। कई लोगों के लिए इनको ये लॉस ऑलरेडी हो चुका है। आपके जो पार्टनर हैं वो गाइज किसी चीज़ के लिए उनको कुछ मेंटल क्लैरिटी नहीं आ पा रही है। यहाँ पर बहुत सोच विचार करते हुए दिख रहे हैं, अपने आप को गार्ड करते हुए दिख रहे हैं और टू माइंड्स में हैं, लेकिन उनको क्लैरिटी कुछ समझ नहीं आ रहा है उनको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। बहुत अपने ही थॉट्स में हैं। एक फूल की एनर्जी में शायद आ जाएंगे या नहीं आए, कुछ लोगों के लिए आ चुके हैं और कुछ लोगों के लिए नहीं आए हैं तो आने वाले हैं ये। आ, थोड़ा रिस्क लेना चाहते हैं विदाउट थिंकिंग टू मच, क्योंकि इनको बहुत सारी चीज़ों में ये क्लियर नहीं है कि इनको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। लेकिन जिस भी रिलेशन में ये फ़िलहाल हैं, क्योंकि हम उनकी current feelings के बारे में बात कर रहे हैं, या जिस भी सिचुएशन में ये हैं वहाँ से ये मुझे मूव आउट करते हुए दिखाई देते हैं। ऐसा लगता है कि इस सिचुएशन में ये बहुत ज़्यादा रफ पैच से आ, निकल रहे हैं या तो बहुत जल्दी निकलने वाले हैं। आपके पार्टनर गाइज अगर आ, आ, यहाँ पर मुझे बहुत सारे लोगों में एज डिफरेंस भी नज़र आता है गाइज, आपके और आपके पार्टनर में एज डिफरेंस भी हो सकता है। यहाँ पर हमारे पास पेज के दो दो कार्ड्स हैं, तो आपके जो गाइज पार्टनर हैं वो कुछ नई शुरुआत करना चाहते हैं, but at the same time strength नहीं ला पा रहे हैं अपने आप में। उनको ऐसा लगता है कि अभी फ़िलहाल वो तैयार नहीं है, थोड़ा उनमें करेज की कमी है। और यहाँ पर हम क्लियरली देख सकते हैं कि आ, बहुत ज़्यादा अपने आप को गार्ड किया हुआ है। स्ट्रेंथ का कार्ड हमारे पास रिवर्स में है। अम, अपने आप में बहुत ज़्यादा हिम्मत लाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो करेज वो ला नहीं पा रहे हैं। इसलिए वो जो भी ये रिलेशन या जो भी सिचुएशन है उससे बाहर निकलने में उनको टाइम लग रहा है। हालांकि सोच विचार कर रहे हैं, उनको इस सिचुएशन से बाहर आना है। आ, ऐसा उनको लगता है कि उन्होंने आ, उनकी लाइफ में कोई आ, एक ऐसी इंसान है जो जिनको कि वो क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की तरह देखते हैं, उन्होंने उनको खो दिया है। उनको ऐसा भी महसूस होता है कि एक जो बहुत ज़्यादा लविंग और केयरिंग रिलेशन उनकी लाइफ में था, वो रिलेशन उन्होंने खो दिया है। एक छोटा टोकन ऑफ love देकर ही सही, लेकिन आपके साथ वो एक नई शुरुआत करने के बारे में यहाँ पर मुझे बहुत ज़्यादा सोच विचार करते हुए नज़र आ रहे हैं। चलिए गाइज एक बार ओशो ज़ेन से जानने की कोशिश करते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं वो करंटली कैसा महसूस कर रहे हैं। सो, यहाँ पर हमको ब्रीफिंग तो मिल गई है कि आपके जो पार्टनर हैं वो करंटली कैसा महसूस कर रहे हैं, बट स्टिल एक बार फिर से देख ले देख लेते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं वो करंटली और कैसा महसूस कर रहे हैं या और हमें क्या मैसेजेस हैं जो हमें ओशो ज़ेन से मिल सकते हैं। चलिए, my guide, my god, my angels, please divinely guide करें। यहाँ पर ओके, बहुत सारे कार्ड्स आ गए हैं गाइस, इनको हम नहीं लेंगे। Okay, alright universe, divinely guide करें स्पिरिट। और थ्री टू फोर कार्ड्स हमें यहाँ पर दे दीजिए universe. And guys we have two cards here. First card we have politics and we are the world. यहाँ पर गाइज आपके जो पार्टनर हैं वो मुझे ऐसा महसूस होता है कि आपके जो पार्टनर हैं वो आ, बहुत कुछ लोगों को ऐसा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि वो खुश हैं, सब कुछ अच्छा है, पर एक्चुअल में वैसा नहीं है। वो एक मास्क लेकर घूम रहे हैं, लोगों को दिखा रहे हैं। यहाँ पर मुझे ऐसा महसूस होता है कि आ, आ, ये मोरालिटी के लिए काफ़ी कुछ कर रहे हैं, लोगों को दिखा कुछ और रहे हैं, जबकि अंदर से बिल्कुल भी खुश नहीं हैं। ओके ओके यहाँ पर आ, आ, कुछ कंप्लीट होने का फीलिंग आता है। आ, ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर की ज़िंदगी में कुछ ख़त्म होने वाला है और किसी नए साल साइकिल का शुरुआत होने वाला है। फ्लो के साथ बस जा रहे हैं आपके जो पार्टनर हैं, ये देखिए गाइस फुल की एनर्जी में बस फ्लो के साथ जाना चाहते हैं विदाउट थिंकिंग मच। लेकिन जैसा कि हम यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं वो क्रॉस रोड्स पर हैं, अपने आप को गार्ड किया हुआ है, उनको समझ नहीं आ रहा है उनको क्या करना है। यहाँ पर हमारे पास प्रोजेक्शंस का भी कार्ड है, तो रियलिटी को देख नहीं पा रहे हैं। हालांकि उनको पता है कि कुछ तो यहाँ पर ऐसा है जो आ, उनको कंफ्यूज कर रहा है। ब्लैक एंड वाइट जो है उनको पता नहीं चल पा रहा है, चीज़ें कुछ और हैं लेकिन कुछ और तरह से प्रोजेक्ट की जा रही हैं। तो आ, कहीं कहीं तो उनके दिल में ऐसा डाउट है कि जो चीज़ें हैं वो क्लियर नहीं हैं और वो एक क्लैरिटी के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, शायद इसीलिए थोड़ा टाइम ले रहे हैं वो। और जो चीज़ें जैसी हो रही हैं बस वैसी होने दे रहे हैं। हालांकि परेशान हैं, बहुत ज़्यादा सोच विचार करते हुए नज़र आते हैं और यहाँ पर अपने पास्ट की बातों को बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। या तो वो जिस सिचुएशन में या जिन सराउंडिंग्स में है, जिन लोगों के साथ वो फ़िलहाल हैं, वहाँ पर रीसेंट पास्ट में कुछ ऐसा हुआ है, बहुत कॉन्फ्लिक्ट्स हुए हैं, लड़ाई झगड़े हुए हैं, या किसी ने उनको कुछ ऐसे बातें कही हैं जो उनके दिल में शायद बहुत ज़्यादा चुभ गई हैं और वो सारी बातों को सोचते हुए वो यहाँ पर मुझे नज़र आते हैं। देखिए गाइज़, यहाँ पर जैसे मैंने अभी आपको कहा कि चीज़ों को पोस्टपोन कर रहे हैं, क्लैरिटी नहीं है, और यहाँ पर हमारे पास पोस्टपोनमेंट का कार्ड आ चुका है। सो गाइज़, आपके जो पार्टनर हैं चीज़ों को पोस्टपोन कर रहे हैं क्योंकि उनको फ़िलहाल मेंटल क्लैरिटी नहीं है, लेकिन ये उनको टर्न इन होने की बहुत ज़्यादा यहाँ पर मुझे ज़रूरत होते हुए दिखाई देती है। अगर आपके पार्टनर यहाँ पर टर्न इन करेंगे और खुद से आ, खुद से अगर एक बार अपने आप से थोड़ा मेडिटेट करेंगे और चीज़ों को एक सेल्फ इन इंट्रोस्पेक्शन हम जिसको कहते हैं, अगर वो करेंगे तो उनको बहुत सारी चीज़ों में यहाँ पर क्लैरिटी मिलती हुई मुझे नज़र आती है। ये देखिए गाइज, अगर हार्मनी उनको चाहिए तो उनको यहाँ पर बहुत कुछ खुद से क्लैरिटी मिल सकती है, लेकिन उनको टर्न इन होने की ज़रूरत है और अपने दिमाग को थोड़ा शांत करने की यहाँ पर ज़रूरत है। गाइज, आप में से बहुत सारे लोगों के जो पार्टनर हैं उनको कुछ पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, कुछ स्टमक से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है। तो गाइज़, यही थी आपकी छोटी सी प्यारी सी रीडिंग। अगर आपको रीडिंग पसंद आई है तो please do like, subscribe and share. और अगर इसमें से कुछ भी चीज़ें आपके साथ रेजोनेट करती हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा। यहाँ पर मैं करती हूँ इस रीडिंग को वाइंड अप और मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक के लिए बाय बाय।